Hello everyone, welcome to Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं जीके के क्वेश्चन सीरीज, ठीक है। क्वेश्चन है, आज हम स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन 1726 से। क्वेश्चन क्या है? The cultivation of which crops requires water logging. तो ऑप्शन है कॉटन, राइस, ऑयल सीड्स या फिर टी। तो आपको पता है राइस के लिए वाटर लॉगिंग ज़रूरी होती है, कॉटन के लिए नहीं। कॉटन के लिए रेगुलर जो मिट्टी होती है या काली मिट्टी जो बैक ब्लैक सॉइल होती है वो ज़रूरी होती है। और टी ऐसी जगह पे होती है जहाँ पे पानी रुकता नहीं हो और जो ह्यूमिडिटी हो, जो आर्द्रता हो, जो नमी हो मिट्टी में, वहाँ पे होती है। अधिकतर पहाड़ी ढलानों पे चाय की खेती की जाती है। नेक्स्ट है व्हाट इज़ ए टॉर्नेडो। तो ये आपने पढ़ा ही होगा या देखा ही होगा टीवी में। टॉर्नेडो क्या है? It is a violent storms. Maximum ये यूएसए में आते हैं टॉर्नेडो। नेक्स्ट है the largest producer of fish in the world, Norway, Alaska, Japan या फिर कनाडा। तो इसका राइट आंसर है जापान। ठीक है, तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है जापान। नॉर्वे सन सनसेट कंट्री भी बोला जाता है नॉर्वे को, ठीक है। अलास्का जो पहले जो रसिया का भाग हुआ करता था, उसके बाद फिर रसिया ने यूएसए को इसको बेच दिया था, ठीक है, और अब ये अलास्का जो है वो यूएसए का पार्ट है। नेक्स्ट है Sindri is famous for. Sindri देखो ये एक फर्टिलाइजर है, ठीक है, option number A. Next question देखो, <clears throat> After the split and restructuring of the former USSR, which of the following is the largest country in the world with respect to the area? Area के हिसाब से सबसे बड़ी कंट्री कौन है? वो है रशिया, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, रशिया। देन और इंडिया का नंबर कौन से, इंडिया का नंबर कौन सा है, बस ये आपको ये याद रखना है। इंडिया का नंबर है सातवां, सातवें नंबर की कंट्री है इंडिया। नेक्स्ट है which of the following state, ठीक है, which of the following states has got the largest coast line, तो वो है गुजरात। गुजरात इसका राइट आंसर है, सबसे ज़्यादा है गुजरात की, उसके बाद आता है आंध्र प्रदेश का नंबर। नेक्स्ट है ocean and sea are together called, तो ओशियन और सी को क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं वर्ल्ड ओशियन।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, Sriharikota is famous for being. तो श्रीहरिकोटा जो है किसके लिए फेमस है? ये आपने बहुत बार देखा होगा। श्रीहरिकोटा है a base for launching satellite, option number B. Sriharikota है कहाँ पे? ये है आंध्र प्रदेश में। यहाँ से हम सैटेलाइट लॉन्च करते हैं श्रीहरिकोटा से। नेक्स्ट है state in the decreasing order of their area. देखो वैसे है सबसे पहले राजस्थान, उसके बाद आता है मध्य प्रदेश, उसके बाद आता है महाराष्ट्र। तो इस ऑप्शन में क्या है, मध्य प्रदेश पहले है, महाराष्ट्र सेकंड पे है, कर्नाटका, यूपी। तो ऑप्शन यहाँ पे बीस करेक्ट हो जाता है। अगर ऐसे पूछा जाए, देखो इंडिया के कौन से स्टेट है लार्जेस्ट, सबसे पहले आता है राजस्थान, फिर मध्य प्रदेश, फिर महाराष्ट्र, ठीक है, उसके बाद यूपी, फिर गुजरात, फिर कर्नाटका, ऐसे ऐसे फिर आते हैं। नेक्स्ट है oceans warm and cold current affect the, तो ये है climate of the world. El Nino के बारे में आपने सुना होगा, जो कि वर्ल्ड के क्लाइमेट को कंट्रोल करते हैं। ओशियन वार्म एंड जो ठंडी और गर्म जो धाराएँ होती हैं ये समुद्र में चलती हैं, ठीक है। इनके बारे में आपने पढ़ा भी होगा। जो ठंडी जो धाराएँ होंगी वो अपने साथ ठंडी हवाएँ वगैरह या टेम्परेचर, कोल्ड टेम्परेचर साथ लाएँगी, और गर्म धाराएँ अपने साथ गर्म टेम्परेचर, जब जहाँ पे ये मिलती हैं वहाँ पे फिर बहुत धुआँ या कोहरा टाइप का वहाँ पे हो जाता है, और अपने साथ ये कई प्रकार की घास वगैरह लाती हैं, और ये मछलियों के लिए जो छोटे-छोटे मछलियाँ होती हैं उनके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट होती है, और वहाँ पे फिर फिशरी फार्म जो होते हैं वो बहुत फलते फूलते हैं, ठीक है। और <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ, the intensity of earthquake is measured of barometer, Richter scale, thermometer या फिर गैल्वेनोमीटर। तो इसका राइट आंसर है रिएक्टर स्केल। रिएक्टर स्केल से हम अर्थक्वेक जो भूकंप होता है उसकी तीव्रता को मापते हैं, ठीक है। बैरोमीटर को जो टेम्प सॉरी वायु दाब होता है, एयर प्रेशर होता है, उसको हम मापते हैं, और टेम्परेचर को थर्मामीटर में। नेक्स्ट है अंकलेश्वर इज फेमस फॉर, तो अंकलेश्वर किसके लिए फेमस है? ये है ऑयल ड्रिलिंग। कहाँ पे है ये अंकलेश्वर? ये है गुजरात में। नेक्स्ट है सेवना ग्रासलैंड, सवाना, सवाना, ये सवाना ग्रासलैंड कहाँ पे है? Are found in North America, Africa, Australia या ईस्ट एशिया। देखो अफ्रीका में है सवाना। ये ग्रास लैंड है, बहुत घास के मैदान है। और देखो घास के मैदान एक हो गया सवाना जो अफ्रीका में होता है, एक है प्रेरी, ठीक है, और वेल्ड जो कि साउथ अफ्रीका में होता है, फिर डाउन्स होता है ऑस्ट्रेलिया में, कैंपोस अर्जेंटीना, ठीक है, कैंपोस लानोस ब्राज़ील, तो ऐसे ये ग्रास लैंड है सारे। नेक्स्ट है in India diamonds are quarried from Golconda, Jaipur, Ratnagiri या फिर पन्ना। तो इसका राइट आंसर है पन्ना, पन्ना की खान, वहाँ पे मिलते हैं डायमंड्स। और जो कोहिनूर जो हीरा था वो मिला था कहाँ पे? वो मिला था गोलकुंडा की खान से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? The multipurpose project India Sagar and Sagar Sarovar are being executive on the river. कहाँ पे है ये? ये है नर्मदा नदी पे, ठीक है। दक्षिण की गंगा कौन सी है? गोदावरी रिवर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the place receiving the highest rainfall in the world is, तो कौन सा है? Mawsynram, option number B. Cherrapunji और मौसिनराम ये दो हिल स्टेशन हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा बारिश या यूँ बोलो विश्व में सबसे ज़्यादा बारिश यहीं पे रिकॉर्ड की जाती है मौसिनराम में। नेक्स्ट है Jaipur is also known as the, तो आपको पता है जयपुर को बोला जाता है पिंक सिटी, ठीक है। <clears throat> वेंडी सिटी किसको बोलते हैं? हम डिस्कस कर चुके हैं पीछे, न्यूयॉर्क को बोला जाता है। The oldest mountain range in India कौन सी है ओल्डेस्ट माउंटेन रेंज? वो है अरावली। हिमालय तो न्यू है अभी, ठीक है, हिमालय में ही माउंट एवरेस्ट है। अरावली, विंध्या, सतपुड़ा आप देखोगे मैप में साथ साथ ही लगती हैं ये तीनों, और हिमालय तो फिर टॉप में ऊपर आ जाता है इंडिया के मैप में। नेक्स्ट है what is the capital of Australia? तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कौन सी है? इसका राइट आंसर है कैनबरा। कैनबरा ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है, कैपिटल है। नेक्स्ट है what is the capital of Tripura? Silchar, Itanagar, Aizawl या फिर अगरतला। तो त्रिपुरा की कौन सी है? अगरतला है। ईटानगर किसकी है? ये अरुणाचल प्रदेश की है, ठीक है। नॉर्थ ईस्ट के स्टेट की आपको सारी की या नॉर्थ ईस्ट क्या पूरे इंडिया की कैपिटल आपको पता होनी चाहिए हर स्टेट की, ठीक है। नेक्स्ट है वेदर रेफर्स टू, तो इसका राइट आंसर क्या है? इसका राइट आंसर है condition of atmosphere at the certain time period. Option number C इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आओ। The Indian standard time is calculated by the mid day sun along the, इसका राइट आंसर है eight twenty thirty mid day. Next है the largest lake in India. पहले भी हम इस क्वेश्चन को डिस्कस कर चुके हैं, तो इसका राइट आंसर है लेक चिल्का। कहाँ पे है लेक चिल्का? यह है उड़ीसा में। यह है खारे पानी की झील है। वैसे अगर फ्रेश वाटर लेक पूछी जाए कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, तो वो है बुल्लर लेक। वो कहाँ पे है? वो है श्रीनगर में। सांभर लेक कहाँ है? राजस्थान में। नैनीताल लेक कहाँ है? उत्तराखंड में। डल लेक कहाँ है? श्रीनगर में। नेक्स्ट है which among these cities is called twin city. तो ट्विन सिटी किसको बोला जाता है? ये बोला जाता है दिल्ली एंड नोएडा को। ठीक है, दिल्ली एंड नोएडा। नेक्स्ट है the function of the ozone layer. इसके बारे में भी आपने पढ़ा ही होगा। तो ओजोन लेयर का काम क्या होता है? To filter harmful ultraviolet rays of the sun. Option number A इसका राइट आंसर है। और अंटार्कटिका में ओजोन छिद्र पाया जाता है। ठीक है, ओजोन होल कहाँ पे है? वो अंटार्कटिका के कॉन्टिनेंट के ऊपर है। नेक्स्ट है which of the following port cities in Venezuela has been developed as an oil port? Caracas या फिर क्रुपानो या फिर माराकाइबो या फिर माराकेसी। तो इसका राइट आंसर है option number C Maracaibo. Caracas इसकी कैपिटल है वेनेजुएला की। Next, the minimum land area recommended for forest cover to maintain proper ecological balance in India. तो इसका राइट आंसर है 33% तो मिनिमम होना ही चाहिए। What is glacier? ये भी आपको पता है कि ग्लेशियर क्या है। A mass of ice and snow which melt to form a river. Option number B इसका राइट आंसर है। ठीक है, तो मैप का आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो, ज्योग्राफी समझने में आपको बहुत हेल्प होगी। चलिए नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे अब।